ओम नमः शिवाय। मैं हूं astrologer KM Sinha और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। मकर लगन और फरवरी मंथ कैसा बीतने वाला, आइए हम इस वीडियो में समझते हैं। इस वीडियो को स्टार्ट करें इससे पहले बता दूं कि जो मेरा जितने भी प्रेडिक्शन होते हैं that is totally based on ascendant, लगन को आधार मानकर ही मैं प्रिडिक्ट करता हूं। और अगर आपको आपका लगन नहीं पता है तो बगल के स्क्रीन में जो चार्ट दिया है, आप अपने लगन के लगन कुंडली को मैच कीजिए। अगर ये मैच होता है तो निश्चित रूप से आपका जो लगन होगा वो मकर होगा और आपको यह वीडियो देखना चाहिए। इस महीने कुछ व्रत और त्यौहार होंगे और ये भी मैं बताऊंगा कि साथ में किन किन ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा और उन ग्रहों के राशि परिवर्तन का संयुक्त रूप से आपके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसको भी हम इस वीडियो में समझेंगे। देखिए, आपके ऊपर जो ग्रहों का जो प्रभाव रहेगा, दृष्टियों को ना आधार मान के केवल पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पर मैं बात करना पसंद करूँगा, जिससे कि आपको भी जल्दी समझ में आ जाए। और इसको अंतिम परिणाम बिल्कुल भी नहीं मानिएगा, क्योंकि ये गोचर का परिणाम है, 50% तक केवल एप्लीकेबल है। और अगर आपको चाहिए कि आपका ए टू जेड पूरी प्रिडिक्शन इस मंथ की बताई जा सके तो आपको कस्टमाइज राशिफल के लिए अपडेट करना पड़ेगा। हमारे इस व्हाट्सएप नंबर 9818318303 पर कस्टमाइज राशिफल के लिए आप अप्लाई कर दीजिए। और जिनको यहाँ एस्ट्रोलॉजी सीखनी है, जिनको एस्ट्रोलॉजी का पूरा ज्ञान सीखना है, इसके लिए 3 दिन का डेमो क्लास हम स्टार्ट कर रहे हैं, जो कि महीने के प्रत्येक 14 तारीख को स्टार्ट होगा। और आपको इसमें अगर इंटरेस्ट है, एस्ट्रोलॉजी सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है, आप इसको सीखना चाहते हैं तो 3 दिन का फ्री ट्रायल क्लास आप इसके लिए रिक्वेस्ट डाल सकते हैं व्हाट्सएप संख्या 9818318303 पर। अब कौन से व्रत और त्यौहार इस महीने में होंगे, आइए हम समझते हैं। सबसे पहले 11 फरवरी को माघ अमावस्या पड़ेगा, 12 को कुंभ संक्रांति, अर्थात सूर्य जो होंगे वो मकर से निकलकर कुंभ में संक्रांति करेंगे। 16 फरवरी को वसंत पंचमी मनाया जाएगा, 23 फरवरी को जया एकादशी, 24 फरवरी को प्रदोष व्रत होगा और 27 फरवरी को माघ पूर्णिमा मनाया जाएगा। तो ये व्रत और त्यौहार थे जिनके अलावा सर्वार्थ सिद्धि योग, अर्थात ऐसे दिन जिनमें आप कोई भी काम कीजिए उसमें सिद्धि, सर्वार्थ सिद्धि यानी कार्यों को सिद्ध करने के लिए उपयुक्त तिथि है। 5 फरवरी, 7 फरवरी, 14 फरवरी, 16 फरवरी, 20 फरवरी, 22 फरवरी, 25 फरवरी और 28 फरवरी, ये सर्वार्थ सिद्धि योग के दिन निकल के आ रहे हैं। इसके अलावा बुध का राशि परिवर्तन 4 फरवरी को होगा, सूर्य का संक्रांति 12 फरवरी को, बुध और शुक्र का पुनः राशि परिवर्तन 21 फरवरी को होगा और 22 को सेनापति जो होंगे वो वृष में पहुंच जाएंगे, यानी मंगल का राशि परिवर्तन होगा। अब हम यह समझते हैं कि इस महीने में क्या-क्या घटित होने वाला है। देखिए, 6 ग्रहों की युति जो होगी या 7 ग्रहों की युति जो बन रही है 10 फरवरी को, वो सबसे ज़्यादा अगर किसी को प्रभावित करेगी तो वो मकर लगन है। आपके लगन पर ही ऐसे दो इम्पॉर्टेंट ग्रह अस्त हो रहे हैं। एक आपका लग्नेश ऑलरेडी अस्त चल रहा है और साथ में देवगुरु बृहस्पति भी अस्त रहेंगे और 6 ग्रह एक साथ होंगे और ऊपर से राहु की नौवीं दृष्टि भी पड़ेगी। तो निश्चित रूप से दंगे फसाद होने की चीज़ें ऑलरेडी प्रिडिक्ट किया जा चुका था, जिसका उद्घाटन देखने को मिला होगा आपको। हालांकि मैंने 10 फरवरी की डेट बताई थी, लेकिन 10 से 15 दिन पहले ही सारी निगेटिविटी स्टार्ट हो चुकी है। लेकिन 10 फरवरी से लेके 15 दिन पहले ये सारी निगेटिविटी स्टार्ट हुई है और अभी भी रेड अलर्ट आपको रहना चाहिए, इसलिए मैंने वीडियो का नाम ही रेड अलर्ट करके डाला था। अब क्या-क्या होने वाला है सबसे पहले समझते हैं। सबसे पहला, मानसिक रूप से आप इस महीने ज़्यादा परेशान रहेंगे। आपको कार्यों की सिद्धि करने के लिए अत्यधिक श्रम करना पड़ सकता है। अत्यधिक मेहनत करने के बाद ही आप सफलता प्राप्त कर पाएंगे। दूसरा, कान में या आंख में कुछ पीड़ाएं हो सकती हैं और आपको ध्यान देना चाहिए। और इसको लास्ट में मैं आपको उपाय बताऊंगा कि क्या करना चाहिए। दूर संचार माध्यमों से कुछ रुका हुआ जो काम था, चाहे आपके इंटरव्यू के कॉल आने हो या किसी प्रकार के दूर संचार से संबंधित जो चीज़ें होने वाली थी वो नहीं हो पा रही थी, उसके सफल होने की संभावना अब आपको मिलेगा। अर्थात एक शुभ समाचार दूर संचार माध्यमों से, चाहे वो फ़ोन से ही हो या वो इंटरनेट से हो, कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से शुभ समाचार आपको मिलेगा। तीसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है कि ये परफेक्ट टाइमिंग होगा इस महीने। अगर आपको भूमि, वाहन, मकान में इन्वेस्टमेंट करना है तो महीने के मध्य के बाद आपको निश्चित रूप से यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर लेना चाहिए। इसके अलावा आपको भाग्य का सहयोग मिल, मिलेगा। पिता के स्वास्थ्य में थोड़ी तकलीफ हो सकती है जो आपके लिए चिंता का विषय भी बन सकती है, तथा उदर संबंधित पीड़ाएं होंगी। विशेष रूप से आपके जीवन साथी के स्वास्थ्य में विशेष रूप से उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं विद्यार्थी वर्गों के लिए। प्रतियोगी परीक्षाओं के जो परिणाम होंगे वो मेहनत करने के बाद आपको सफलता मिलेगी, क्योंकि भाग्य का साथ और पिता की हेल्थ दोनों का सहयोग आपको बहुत अच्छा नहीं मिल रहा है। और भाग्य का साथ ना हो तो कर्म ही करना चाहिए। कर्म करने के बाद ही आपको सफलता मिल पाएगी। और नौकरी व्यवसाय के क्षेत्र में जो कुछ रुकावट के साथ लेकिन काम बनने की संभावना दिख रही है।
अब आपको क्या करना चाहिए इस महीने जिससे कि पूरा महीना अच्छा जाए? सबसे पहले तो शनि का बीज मंत्र कीजिए, क्योंकि वो आपके लग्नेश हैं और इसके साथ साथ आपको उदर संबंधित पीड़ाएं या कान संबंधित पीड़ाएं हो रही हैं तो यहाँ पर नारंगी रंग के वस्त्रों का भी दान करना चाहिए। शनि का व्रत रखिए, वह आपके लिए श्रेष्ठ रहेगा। तो ये था मकर लगन वाले जातकों के लिए फरवरी 2021 का लगन फल। और जाते जाते बता दूं कि जिनको भी पुनः एस्ट्रोलॉजी की क्लासेस पढ़नी है, हमारे एस्ट्रोलॉजी मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा और इसको आपके डाउनलोड करना पड़ेगा। और साथ में हमारे व्हाट्सएप नंबर 9818318303 पर इसके कस्टमाइज राशि कस्टमाइज आपको इनरोलमेंट करना पड़ेगा और इनरोल करने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर रिक्वेस्ट डालना पड़ेगा। तो आपको एक टाइम बताया जाएगा जो हम लोगों को मोबाइल, जो हमारा मोबाइल ऐप है उसके थ्रू आपको हम लोग पढ़ाएंगे और इसमें 3 दिन का फ्री ट्रायल आप ले सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, और वो भी आप जिनको सीखना है उसके बाद जो इंटरेस्टेड विद्यार्थी होंगे वो रेगुलर क्लास स्टार्ट हो जाएगी। बाकी ये महीना आपके लिए अच्छा बीते ऐसे भगवान से मैं कामना करता हूँ। मैं हूँ astrologer KM Sinha. ओम नमः शिवाय।